अगर आप बोर्ड एग्ज़ाम की तैयारी में लगे हुए हैं तो फ्रेंड्स मैं बता दूँ आपको कि मैं आप लोगों के लिए कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आई हूँ जो कि class 12th biology का है। 2023 के हैं, अति लघु उत्तरीय प्रश्न है, महत्वपूर्ण प्रश्न है, जो कि आपको 70 में 70 पक्का नंबर दिलाने वाले हैं, ठीक है। मैं इसका 100 परसेंट गारंटी लेती हूँ कि आपके एग्ज़ाम में यही क्वेश्चंस आने वाले हैं। तो फ्रेंड्स अगर आप अपने बोर्ड एग्ज़ाम जाने से सॉरी अगर आप बोर्ड एग्ज़ाम देने वाले हैं तो प्लीज़ biology के स्टूडेंट्स में बता दूँ आपको कि अब मैं जो बता रही हूँ उसे आप थोड़ा गौर कीजिएगा और ज़रूर पढ़ के जाइएगा, आपके एग्ज़ाम में यही क्वेश्चंस आने वाले हैं। फ्रेंड्स तो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। प्रश्न है जो कि मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न है आपका, प्लाज्मिड किसे कहते हैं? क्या प्लाज्मिड किसे कहते हैं? उत्तर है जीवाणुओं में उपस्थित, क्या जीवाणुओं में उपस्थित मुख्य वृत्ताकार डीएनए के अतिरिक्त छोटे अतिरिक्त गुणसूत्रीय डीएनए को जिसमें आनुवंशिक सूचना बताती है, ठीक है, प्लाज्मिड कहते हैं। प्लाज्मिड क्वेश्चन जो होता है ना फ्रेंड्स, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है। ये आपके टेस्ट में या फिर आपके वार्षिक में, अर्धवार्षिक में, त्रैमासिक में, सब में ये सब आते हैं प्लाज्मिड वगैरह, ठीक है। तो आप जरूर पढ़ लीजिएगा कि प्लाज्मिड किसे कहते हैं। तो जीवाणुओं में उपस्थित मुख्य जो वृत्ताकार डीएनए के अतिरिक्त छोटे अतिरिक्त गुणसूत्रीय डीएनए को जिनमें आनुवंशिक सूचना बताती है प्लाज्मिड कहते हैं, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट देख लेते हैं। अगर आप चाहें फ्रेंड्स तो स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं या फिर मेरे वीडियो को डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपके हर एग्जाम में पूछ सकता है, यानी खासकर आपके बोर्ड एग्जाम में पक्का ये आ सकता है। सेकेंड क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि प्लाज्मिड का उपयोग क्या है, ठीक है। सब के सब क्वेश्चन मैं बता रही हूँ ना, सारे के सारे क्वेश्चंस मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे है प्लाज्मिड का मुख्य उपयोग लिखिए, ठीक है। तो प्लाज्मिड का उपयोग पुनर्योजक डीएनए की क्लोनी प्रतिकृति बनाने के लिए किया जाता है, ठीक है। इस पर एंटीबायोटिक प्रतिरोधी जीन भी उपस्थित होते हैं। इस पे कौन से प्रतिरोधी जीन उपस्थित होते हैं? एंटीबायोटिक, ठीक है। ये हमारा क्वेश्चन भी बनता है, बहुविकल्पी भी आ भी सकता है कि प्रतिरोधी जीन किस पे उपस्थित होते हैं, तो एंटीबायोटिक पे, ठीक है। ये मतलब ये मैं, मेरे पास इतना टाइम नहीं है क्योंकि आपके लिए लोगों के लिए लॉन्ग आंसर बन जाएगा ना, इसलिए मैं आप नहीं बता रही हूँ ताकि लॉन्ग वीडियो ना बन सके, आप छोटे से में ही अपना काम चला लो, इसलिए मैं बता रही हूँ, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में अगर आप कमेंट करेंगे तो मैं बता दूंगी कि एक क्वेश्चन में से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन बनते हैं, इतना हर बात का ध्यान रखिएगा, ठीक है। अगर घुमा फिरा के क्वेश्चन दे भी दे तो भी आपको कोई प्रॉब्लम ना हो और पूरे के पूरे नंबर आपके आ सके। तो प्लाज्मिड का मुख्य उपयोग क्या क्या होता है कि प्लाज्मिड का उपयोग पुनर्योजक डीएनए की क्लोनी प्रतिकृति बनाने के लिए किया जाता है। इस पर एंटीबायोटिक प्रतिरोधी जीन भी उपस्थित होते हैं, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है बायोपायरेसी क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि बायोपायरेसी क्या है? तो उत्तर है कि बहुराष्ट्रीय कंपनी व दूसरे संगठन द्वारा, क्या जो बहुराष्ट्रीय जो कंपनी है वह दूसरे संगठन द्वारा किसी राष्ट्र या उपराष्ट्र, क्या किसी राष्ट्र या उपराष्ट्र से बना व्यवस्थित अनुमोदन, क्या व्यवस्थित अनुमोदन व क्षतिपूरक भुगतान के उनके जैव संसाधनों का उपयोग करना बायोपायरेसी कहलाता है। फ्रेंड्स, ये मोस्ट या फिर वेरी इंपॉर्टेंट जो भी कह लें, सबके सब ये क्वेश्चंस हैं, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। बायोपायरेसी हमेशा आपके एग्जाम में आता है, तो अब ये पक्का है कि आपके 2023 के बोर्ड एग्जाम में आने ही वाला है। बायोपायरेसी क्या है फ्रेंड्स, ये आप अच्छे से पढ़ लिख कर जरूर जाइएगा इसके बारे में, क्योंकि ये तो मैं आपको शॉर्ट आंसर बता रही हूँ, लेकिन लॉन्ग आंसर में भी आपके ये क्वेश्चन आ सकते हैं कि बायोपायरेसी क्या है। तो बायो बहुराष्ट्रीय कंपनी व दूसरे संगठन द्वारा, क्या कि जो बहुराष्ट्रीय कंपनियां होती हैं और दूसरे जो संगठन होते हैं उसके द्वारा किसी राष्ट्र या उपराष्ट्र से बना जो व्यवस्थित अनुमोदन व क्षतिपूरक भुगतान के उनके जैव संसाधनों का उपयोग करना बायोपायरेसी कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, नागफनी के पौधों में पत्तियां कांटों में क्यों परिवर्तित हो जाती हैं? वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है, कि नागफनी के जो पौधों की पत्तियां होती हैं वो कांटों में परिवर्तित क्यों हो जाती हैं, ठीक है। तो आंसर है इसका कि वाष्पोत्सर्जन की जो प्रक्रिया होती है, ठीक है, वाष्पोत्सर्जन की जो क्रिया होती है, क्रिया को रोकने के लिए नागफनी के पौधों में जो पत्तियों कांटों में परिवर्तित हो जाती हैं, ठीक है, जो वाष्पोत्सर्जन की जो क्रिया होती है उसको रोकने के लिए जो नागफनी के पौधे की पत्तियां होती है वो कांटों में परिवर्तित हो जाती है। फ्रेंड्स देखिए, मैं जैसे करके आपको बता रही हूँ, जैसे मैं लिखी हूँ प्रश्न करके, अगर उसमें तो क्वेश्चन प्रश्न नहीं लिखा जाता है तो कुछ स्टूडेंट्स होते हैं जो कि प्रश्न लिख देते हैं। तो प्रश्न लिख के अगर आप ऐसे उत्तर लिख के इतना अगर क्लीन क्लीन लिखेंगे ना तो आपको गजब का नंबर मिलेगा। जो एग्जामिनर होते हैं ना, केवल क्या देखते हैं कॉपी में, केवल क्लीनिंग ही देखते हैं कि कहाँ पे आपने सफाई के साथ लिखा है। अगर ऐसे कर देंगे कहीं कटपिट नहीं रहेगा तो एग्जामिनर आपको केवल नंबर देखेगा कि कितने नंबर का है, बस वही नंबर आपको पूरा का पूरा दे देगा, ठीक है। तो इसलिए फ्रेंड्स मैं आपको बता रही हूँ कि आप जो भी आपकी एग्जाम की कॉपी दें, ठीक है, एग्जाम की कॉपी में आप करने करिएगा क्या कि उसी के जो प्रश्न का क्रमांक है उसे आप संख्या बहुत अच्छे से डालिएगा। मतलब प्रश्न नंबर एक का उत्तर, प्रश्न नंबर दो का उत्तर ऐसे करके राइट करिएगा और डबल हेडिंग लाइन में डाल दीजिएगा और उत्तर लिखिएगा, ठीक है। ऐसे अगर लिखेंगे तो आपको पूरा का पूरा नंबर मिलेगा।
एक भी नंबर नहीं कटेगा। और जो क्वेश्चन फ्रेंड्स मैं बता दूं, अगर जो क्वेश्चन आपको नेक्स्ट क्वेश्चन है, किन्हीं दो बाह्योष्मी प्राणी के नाम लिखिए। क्या किन्हीं दो बाह्योष्मी जो प्राणी है उनके नाम लिखना है, तो बाह्योष्मी जो प्राणी के शरीर का तापमान ताप वातावरण के ताप के अनुसार बदलता रहता है, ठीक है। जो बाह्योष्मी जो प्राणी के शरीर का जो ताप होता है वो वातावरण के ताप के अनुसार बदलता रहता है। जैसे है उभयचर हैं तथा सरीसृप हैं वर्ग के प्राणी, ठीक है। कौन कौन है? उभयचर हैं तथा सरीसृप वर्ग के जो प्राणी हैं उनका जो बाह्योष्मी प्राणियों के ये दो नाम है, उभयचर तथा सरीसृप, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि, कि स्टोन प्रजाति किसे कहते हैं। ये भी मोस्ट इम्पोर्टेंट है, हमेशा अक्सर करके हर एग्जाम में पूछता है कि स्टोन प्रजाति किसे कहते हैं। तो वह प्रभावी प्रजाति, ठीक है, वह प्रभावी प्रजाति जो पर्यावरण के प्रमुख, ठीक है, जो पर्यावरण के प्रमुख परिवर्तन के लिए उत्तरदायी होते हैं, परिवर्तन के लिए उत्तरदायी होते हैं कि स्टोन प्रजाति कहलाता है। क्या कहलाता है? कि स्टोन प्रजाति कहलाता है। फ्रेंड्स मैं आपको एक बात बता दूं कि अगर आप जैसे कि आप क्वेश्चन आंसर राइट कर रहे हैं, अगर गलती से अगर आपकी कॉपी में गलत राइट हो गया तो आपको करना क्या है, जैसे वातावरण और ताप के बीच में अगर मैं एक आंसर के लिख दी तो यहाँ पे आपको खूब इसको लिपापोती नहीं करनी है, केवल एक लाइन ध्यान से एक लाइन केवल देना है और ये ऐसे करके, ठीक है, ताकि ये पता चले कि ये गलत है, ठीक है। और देख सकते हैं आप कि देखने में भी अच्छा लग रहा है, उतना कटपीट भी नहीं लग रहा है, ठीक है। ये इसलिए हमेशा क्लीनिंग पे ध्यान देनी है आपको। तो ये रहा आपके मोस्ट क्वेश्चन जो आपके बोर्ड एग्जाम में आने वाले हैं। सेकेंड क्वेश्चन पे आते हैं, भारतीय उपमहाद्वीपीय में कितने जैव विविधता हॉट स्पॉट हैं, ठीक है। तो भारतीय महाद्वीपीय में कितने जैव विविधता हैं जो हॉट स्पॉट हैं, तो भारत के वर्तमान में कुल चार हॉट स्पॉट हैं। कितने हैं? चार हॉट स्पॉट हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, उस प्रदेश का राष्ट्रीय उद्यान का नाम लिखिए। क्या उस प्रदेश के राष्ट्रीय उद्यान का नाम लिखिए जहां भारतीय गैंडे संरक्षित हैं, ठीक है। वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, जरूर आप पढ़ लीजिएगा इसे कि उत्तर प्रदेश का जो राष्ट्रीय उद्यान का नाम लिखिए तथा भारतीय जो गैंडे हैं वो कहाँ संरक्षित होते हैं, नाम लिखना है। तो कांजारांगा, क्या? काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान असम में है, ठीक है। कहाँ है? काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान असम में है।
ये आता है आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जो कि बिना पूछे ही आप कह सकते हैं कि ये कौन सा क्वेश्चन है। और ये मैं आपको पूरे उम्मीद के साथ कहती हूँ, पूरे हंड्रेड परसेंट आपको गारंटी देती हूँ कि ये आपके क्वेश्चंस में जरूर आएगा। इंटरफेरान तथा प्रियांश क्या है, ठीक है। प्रियांश तो नहीं बता सकती, लेकिन जो इंटरफेरान है ना, ये जरूर पक्का आने वाला है। तो इसका परिभाषा क्या होता है? इंटरफेरान ये प्रोटीन अणु है। ये कौन से अणु हैं? ये प्रोटीन अणु हैं जिनका संश्लेषण विषाणु संक्रमित, जिनका संश्लेषण विषाणु संक्रमित कोशिकाओं द्वारा होता है। किसके द्वारा? कोशिकाओं द्वारा होता है। ये समीपवर्ती कोशिकाओं को संक्रमण से बचाने में सहायक होते हैं। ये क्या होते हैं? जो कि ये समीपवर्ती जो कोशिकाओं को जो संक्रमण से बचाने में सहायक होते हैं। नेक्स्ट आता है प्रियांश। प्रियांश क्या होता है? तो ये संक्रामक प्रोटीन्स हैं। क्या है ये? ये संक्रामक प्रोटीन्स हैं। ये उच्च ताप एवं विकिरण से प्रभावित, क्या उच्च ताप एवं जो विकिरण है से अप्रभावित रोग उत्पन्न करते हैं। क्या करते हैं? ये रोग उत्पन्न करते हैं, वो भी अप्रभावित रोग उत्पन्न करते हैं, ठीक है। इंटरफेरान और प्रियांश आप लॉन्ग आंसर में भी देख लीजिएगा, मैंने आपको शॉर्ट आंसर यानी अति लघु उत्तरीय प्रश्न बता रही हूँ, तो इसलिए मैं छोटा में बता दी, जरूर पढ़ लीजिएगा आपको। नेक्स्ट आता है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, टी तथा बी लिम्फोसाइट का निर्माण तथा परिपक्वन कहाँ होता है? ये भी मैं आपको शॉर्ट में बताई हूँ, ये भी क्योंकि ये शॉर्ट में भी आता है, और जो लॉन्ग क्वेश्चन यानी जो बड़ा बड़ा आंसर होता है, ठीक है, उसमें आप टी, ए, टी तथा बी लिम्फोसाइट जरूर पढ़ लीजिएगा, ये वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में पक्का आएगा। टी तथा बी लिम्फोसाइट्स का उत्पादन अस्थि मज्जा में होता है। कहाँ पे होता है? अस्थि मज्जा में होता है। तथा जो टी लिम्फोसाइट का परिपक्वन थाइमस ग्रंथि में, ठीक है, टी लिम्फोसाइट का परिपक्वन कहाँ होता है? थाइमस ग्रंथि में, तथा बी लिम्फोसाइट अस्थि मज्जा में होता है, ठीक। ये कंफर्म हो गया आपको। तो ये जो ये क्वेश्चन है ये आप लॉन्ग में भी पढ़ लीजिएगा क्योंकि ये वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड्स ये रहे आपके ट्रेड class 12th के biology के 2023 के बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, जो कि आपको 70 में 70 नंबर पक्का देगा अगर आप पूरा का पूरा पढ़कर जाएंगे तो, ठीक है। अगर नहीं पढ़कर जाना है तो मेरा ही वीडियो देख लीजिएगा, कई बार आपको लर्न हो जाएंगे क्योंकि मैंने बहुत ही शॉर्ट में उत्तर दिया है इसका, ठीक है। अगर आपको कॉपी में या फिर आप किसी भी class 12th या 12th के छात्र हैं, अगर आपको कॉपी नहीं लिखने आ रही है और आपको कुछ भी पता नहीं है तो भी मैं आप वीडियो डाल चुकी हूँ, आप वहाँ पे जाके ज़रूर देख लीजिएगा कि कॉपी कैसे लिखें, ठीक है। और आपको मैं बहुत ही मस्त का ट्रिक दी हूँ जिससे आप पूरा का पूरा नंबर ला पाएंगे और आप अपने अच्छे नंबर से पास हो पाएंगे।